पुलिस की टीम ने डोईवाला में एक बड़ा चेकिंग अभियान चलाया जिसमें पुलिस टीम ने ऐसे घरों में जाकर चेकिंग की जहां बाहर से आकर लोग बसे हैं और उनका पुलिस सत्यापन नहीं हुआ है अभियान के दौरान ही पुलिस ने 800 लोगों का सत्यापन किया और उन मकान मालिकों पर कारवाई की जिन्होंने अपने किरायदारों का पुलिस वेरिफिकेशन नहीं करवाय था पुलिस का ये चेकिंग अभियान केशवपूर बस्ती और राजीद नगर में चला इस अभियान के लिए प्रभारी निरिक्षक ने पुलिस को पाँच अलग-अलग टीमों में बात कर उन्हें ब्रीफ किया जिसके बाद टीमों ने घरगर जाकर ऐसे किरायदारों से पूस्ताच की जिनका पुलिस सत्यापन नहीं हुआ है पुलिस ने इस दौरान कई संदिग्द व्यक्टियों से भी पूस्ताच कर उनके वाहनों को जप्त कर लिया है पुलिस को शक है कि ये लोग संदिग्द गती वीडियों में शामिल हो सकते हैं वहीं अभ्यान के दौरान ही पुलिस ने आच सो लोगों का सत्यापन किया और मकान मालिकों पर भी कारवाई की पुलिस ने मकान मालिकों से अपील की है कि बिना सत्यापन के किसी को अपने घरों में ना रखें जिससे आगे कोई भी समस्या नहीं होगी काफी लोग अन्य राज्यों से आकर या अन्य शेरों से आकर पसे हुए हैं इसी परिपेक्ष में हम लोगों ने इनके सत्यापन हेदू एक अभ्यान चलाया गया जिसमें काफी लोगों के खिलाब कारवाई की गई है मतिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश्य से समवेदंशिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहां द्वारा मुख्य मंत्री लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन नमबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश्य हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल निउस आपके हक्त में झाल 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 झाल